हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप 10 दिन में कितना केजी वो, हाँ 10 दिन में आप 17 किलो बढ़ा सकते हैं। कैसा लगा दोस्तों? ठीक है ना, सुनने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। चिंता मत करिए, अब मैं ऐसा कुछ नहीं बोलूँगा, अब मैं वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये जो चीज़ आपने स्टार्टिंग में देखी, आपने काफ़ी सारी वीडियो में सुना होगा ना, 10 दिन में 14 किलो वजन बढ़ाना, 10 दिन में 20 किलो वजन बढ़ाना, 12 दिन में 20 किलो वजन बढ़ाना, 30 दिन में 30 किलो वजन बढ़ाना, 10 दिन में 10 किलो वजन बढ़ाना, है ना। आ-, आपने काफ़ी ज़्यादा सुना होगा। तो एक यही चीज़ आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप 10 दिन में किस तरीके से 12 किलो या 14 किलो वजन गेन कर सकते हैं। आप कहेंगे फिर वही बात बोल रहा हूँ जो स्टार्टिंग में बोल रहा था, ऐसा नहीं है। आगे चलिए मैं आपको सब चीज़ें डिटेल में समझाऊंगा, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, एक्चुअल में इस बात में कोई बुराई नहीं है। अगर वास्तविकता में देखा जाए, अगर सच्चाई में देखा जाए तो इस बात में कोई बुराई नहीं है। वह weight gain होता है, इतने टाइम में इतना gain weight हो सकता है, लेकिन काफ़ी सारे लोगों की बॉडी इस टाइप की नहीं होती। क्या पता आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों की बॉडी हो जो 10 दिन में 10 किलो वजन गेन कर ले, अगर वो खाना पीना खाए ठीक से तो। लेकिन किसके पास इतना पैसा है, किसके पास इतना समय है कि वो इसी चीज़ के ऊपर दे। सबसे बड़ी बात एक चीज़ यही आती है बस, और कुछ नहीं आती। बस एक ही चीज़ आप बताइए कि आपके पास इतना समय है कि आप दिनों भर और रात भर बैठ के खाएँ? नहीं ना। तो वही चीज़ आती है। और ना ही आपके पास मतलब काफ़ी सारे लोग इतना बजट से या बैकअप उनका इतना स्ट्रांग होता है, उनके पास इतने पैसे होते हैं कि वो दिनों रात बस पैसे खरीदें सामान और खाएं, सब सामान खरीदें और खाएं, सप्लीमेंट खरीदें और खाएं। नहीं, इतना किसी के पास नहीं होता। तो ये वीडियो किस बारे में होने वाली है भाई, ये चीज़ बताओ ना। तो देखिए दोस्तों, आपको यही चीज़ मैं आपको बताता हूँ। ये वीडियो होने वाली है हमारी कि मैं आपको बताऊँ कि आप दस, दस दिन में 12 से 15 किलो तो नहीं, लेकिन आप 10 दिन में 6 से 7 किलो किस तरीके से गेन कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए मैं आपको देखिए फॉल्स क्लेम मैं आपको नहीं करूंगा। आप देखिए ये चीज़ तो मैंने लिखी थी टाइटल और थंबनेल में ताकि आप लोग यहाँ आए, वरना आप लोग यहाँ आते नहीं। अगर मैं आपको यही बोलूँ कि 7 किलो बढ़ाओ, इतना किलो बढ़ाओ, लेकिन मैं आपको क्लियर कट बता देता हूँ, इस डाइट से नहीं जाता तो आप 10 दिन में 7 से 8 किलो तक तो बढ़ा ही सकते हैं। डाइट क्या, जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ उस चीज़ से आप इतना केजी बढ़ा सकते हैं आराम से, उसमें कोई दो राय नहीं है। क्योंकि काफ़ी सारे लोग इन चीज़ों में गलती करते हैं, वही कॉमन चीज़ है, मैं कोई अलग से चीज़ नहीं बताऊंगा। और घरेलू उपाय होगा 100% मैं आपको बता रहा हूँ। और 7 से 8 दिन में आप अपना वेट, सात से आठ दिन सॉरी 10 दिन में आप अपना 7 से 8 केजी तक वजन ईजिली गेन कर सकते हैं 100%। इसकी गारंटी मैं ले रहा हूँ। 7 से 8 केजी तक भी गेन हो जाएगा तो भी आपके लिए बहुत बड़ी बात है, उसमें भी आपको अच्छे खासे रिजल्ट देखने लगेंगे, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको रेमेडी बताता हूँ। देखिए दोस्तों, यूँ तो कहने के लिए बहुत सारे मार्केट में सप्लीमेंट्स भी आते हैं, लेकिन हमें सप्लीमेंट्स को ध्यान नहीं देना है, हमें सिंपल सी बात है घर के उपाय पे ध्यान देना है। देखिए दोस्तों, घर के उपाय क्या होते हैं, अब घर के उपाय काफ़ी सारे लोग फॉलो करते हैं लेकिन वो इनकम्प्लीट होते हैं। अब इनकम्प्लीट कैसे होते हैं, अब देखिए आप काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ते होंगे, भाई दूध का ये फ़ायदा होता है, ये फ़ायदा होता है, आपने दूध उठाया सीधा पी लिया, चलिए ठीक है भाई कल से मैं 1 लीटर दूध पीऊँगा, ठीक है। आपने केले के फ़ायदे सुने, यार केले के ये फ़ायदे होते हैं, केले में पोटेशियम होता है, ये होता है, मैग्नीशियम होता है, जिंक होता है, फाइबर होता है, चलो भाई केला खा लिया।
चलो भाई, या सुना भाई kismis खाने से वेट गेन होता है, चलो ठीक है भाई एक मुट्ठी मैंने kismis खा ली। काजू बादाम खाने से हमारा वेट गेन होता है, चलो भाई ठीक है एक मुट्ठी काजू बादाम खा लिया। अच्छा भाई मखाना खाने से होता है, चलो भाई एक मुट्ठी वो भी लेके खा लिया। नहीं, ऐसे ही करते होंगे आप लोग, आप लोग कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा सुनते होंगे और सब खा लेते होंगे और कभी भी किसी भी समय खा लेते होंगे, जाहिर सी बात है ये करते होंगे। आप में से रेयर ही होगा कोई जो भाई टाइम टू टाइम फॉलो करता होगा। यही चीज़ तो हमारी सबसे बड़ी गलती आती है अगर मैं आपको सही चीज़ बताऊँ तो। अब कहना क्या चाहता हूँ मैं, सिंपल सी बात है। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताऊँगा कि ब्रेकफास्ट में आपको क्या खाना है, कि ब्रेकफास्ट में आपकी ऐसी रेमेडी एक मैं आपको बताऊँगा जो कि आपने कंज्यूम करना है और कॉम्बिनेशन के साथ, प्रॉपर कॉम्बिनेशन के साथ जब आप फॉलो करेंगे तो वो आपका जो पूरा दिन है उसमें आपकी सबसे हेल्दी मील होगी आपकी ब्रेकफास्ट वाली मील। चाहे तो आप इसको इवनिंग में भी एक बार आप ऐड कर लेंगे तो और हेल्पफुल रहेगा। वो कौन सी मील है अब मैं आपको बताता हूँ। देखिए सिंपल सी बात है, आपको क्या करना है आप ध्यान से सुनिएगा। जो आप मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप नाश्ते में जैसे दूध की जैसे मैंने बात करी, आप आधा लीटर दूध आप नाश्ते में पीते हैं तो उस आधे लीटर दूध में आपने क्या करना है, अगर आप नहीं पीते तो कोशिश करिए आधा लीटर नहीं तो तीन सौ एम एल चार सौ एम एल हिसाब से आपने दूध लेना है। चाहे डबल टोन्ड हो, वैसे पैकेट वाला मिल्क ही आता है क्योंकि अभी किसी के घर में गाय तो लगी नहीं है कि भाई गाय से निकाल करके पिए। अब जो भी आपके यहाँ आता है पैकेट वाला दूध आपको वही करना है। उसमें आधा लीटर या तीन सौ एम एल दूध आपने लेना है। उसमें क्या करना है आपने, जो आपने kismis जैसे आप अलग से खाते हैं, एक मुट्ठी कोई खा लेता है भाई चलो भाई एक मुट्ठी मैं भीगी हुई kismis खाता हूँ, पानी पीता हूँ, ये करता हूँ करता हूँ, ठीक है, वो kismis आपने नॉर्मल लेनी है, हाँ पंद्रह ले लेनी है kismis, चलिए पंद्रह ठीक है, पंद्रह बीस kismis आपने उसे दूध में डाल देना है, ठीक है। और उसके साथ आप कोशिश करें, अगर आप मखाने खाते हैं, जैसे मैंने मखाने की बात करी, मखाने खाते हैं तो उस मखाने को भी एक या दो मुट्ठी मखाने आप उसमें डाल दीजिए, ओके। काजू बादाम आप खाते हैं, काजू बादाम है उसको आपने पीस लेना है, चाहे उसका आ, सिलबट्टे पे चाहे उसको पीस लीजिए। काजू बादाम नहीं है moongfali ले लीजिए, एक या दो मुट्ठी moongfali आप ले लीजिए हाथ भर के, ठीक है, हैंडफुल मीन्स हाथ भर के अंदर हैंडफुल moongfali ले लीजिए। और साथ में उसके आपने उसको क्या करना है, अगर moongfali भाई ऐसे नहीं पसंद आती तो उसको क्या करना है आपने, उसको आपने लेना है सिलबट्टा। सिलबट्टा आप जानते होंगे, मैं फ़ोटो डाल दूंगा यहाँ पे, सिलबट्टा लेना, नहीं तो ओखली आपके घर में हो, उसको क्या करना है आपने उसको कूट लेना है, अच्छे से अच्छे से कूट लेना है। उससे क्या होगा कि उसका जो ऑयल होगा एक तो वो रिलीज़ हो जाएगा उसमें जब आप उसको कूटेंगे, और साथ में उसको कूटने के बाद क्या करना है, उसको आपने अपने उसी में ऐड कर लेना है, मिल्क में ही, ठीक है। मिल्क में ऐड कर लेंगे, कितनी होगी मैंने आपको बताया एक मुट्ठी होगी। चाहे तो आप उसको भून लें क्योंकि कच्ची moongfali थोड़ी ठीक नहीं रहेगी, आप उसको थोड़ा सा रोस्ट कर लें, फिर उसको आपने ओखली में कूट लेना है अच्छे से, और उसके बाद उसको उसमें डालना है, ठीक है। वो हो गया मिल्क, आपका आमंड्स हो गया, आपकी kismis हो गई और आपकी moongfali हो गई। अब आता है हमारा सबसे डेडली चीज़, डेडली मीन्स मतलब सबसे बेहतरीन चीज़ इसमें जो आपकी कार्बोहाइड्रेट्स और कैलोरीज में एकदम बढ़ा देगी, जिससे आपको अच्छी खासी अमाउंट में कैलोरीज मिलेगी, जिससे आपका वेट गेन होगा, वो है आपका pooha.
अब इसमें थिक pooha आता है और एक थिन pooha आता है, तो आपने कोशिश करना है थिन pooha खाना है। थिक pooha होता है वो थोड़ा सा हैवी होता है, उसको चबाना पड़ता है ज़्यादा। थिन pooha होता है वो दूध में डालेंगे वो गल जाएगा और मिक्स हो जाएगा, और कैलोरीज उसमें भी बहुत अच्छी मा-, मात्रा में होती है। फ़ोटो डाल दूँगा पोहे की, तो उस पोहे को आपने उसमें ऐड कर लेना। pooha कितना खाएंगे आप, ठीक है, वो आपने लेना है, आ, कह लीजिए, चलिए इसी, आ, इस मुट्ठी से समझिए, आपकी जो भी हैंड जितना साइज़ हो उससे आपने दो मुट्ठी pooha उसमें डाल लेना है बस। इसके बाद आपकी जो मील है, ब्रेकफास्ट की मील, वो कंप्लीट हो गई और हाई कैलोरी मील आपकी वो तैयार हो गई, हाई कैलोरी और हेल्दी मील आपकी वो तैयार हो गई। और साथ में आपने एक चीज़ और ध्यान रखना है, साथ में अपनी कोशिश करें कि आप जैसे दोपहर को रोटी खाते हैं, दो रोटी खाते हैं, तीन रोटी खाते हैं, तो उनमें कोशिश करें एक एक या दो दो रोटी आप उसमें बढ़ा सकते हैं तो बढ़ा लें, तो बहुत ही अच्छा होगा। साथ में आप कोशिश करें कि थोड़ी सब्जी वगैरह जो है वो ज़्यादा ले सकते हैं अगर आपको वेट गेन करना है तो, ठीक है। वहाँ पे यही चीज़ मेन आपको करना है। और साथ में ये जो मील है इसको तो आपने ब्रेकफास्ट में रखना ही रखना है। मैं आपको सच्ची कह रहा हूँ, अगर चाहे मान लीजिए दोपहर का आपका लंच स्किप भी हो गया, अगर आपने मॉर्निंग में ये चीज़ खा ली तो कह लीजिए मीन्स लाजवाब है, इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको देखने को मिलेगा। और दो से तीन दिन बाद ही आपको देखने को मिलेगा कि भाई आपके जो गाल वगैरह हैं वो काफ़ी भरने लगे होंगे, आपको फील होगा, मतलब इंटरनली एक तो आपको स्ट्रेंथ फील होगी और साथ में आपको थोड़ा सा अपना महसूस होगा कि हाँ भाई मेरी बॉडी में कुछ वेट मेरे को महसूस हो रहा है, ठीक है। वो आपको महसूस खुद ही होने लगेगा क्योंकि इसके अंदर इतनी हाई कैलोरीज होगी और जाहिर सी बात है काफ़ी हेल्दी होगा, जिससे आपकी स्ट्रेंथ भी बॉडी में बढ़ेगी। अब इसमें मैं कुछ और चीज़ें बताना चाहता हूँ जिनका बजट ठीक है वो इस चीज़ को ऐड कर, कर सकते हैं जो करना चाहते हैं। तो इसमें आप और चीज़ कर सकते हैं, अगर आपको pooha लगे कि भाई थोड़ा लाइट लग रहा है, इसके साथ वो लोग एक बनाना ऐड कर सकते हैं। एक बनाना ऐड करेंगे या दो बनाना ऐड करना चाहें तो दो बनाना भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आ, ये भी ना करें। इसके साथ वो लोग चाहते हैं कि आ, कुछ और चीज़ जैसे उनके ऑप्शन में होता है कि आ, आ, जैसे कह सकते हैं कई लोग चाहते हैं कि रोटी तोड़ के खाना, कई लोगों को दूध में रोटी तोड़ के खाना बहुत अच्छी लगती है, तो वो चीज़ भी कर सकते हैं, वो भी ऑप्शन है। लेकिन मैं कोशिश मैं आपको यही कहूँगा कि आपने जहाँ इसमें बनाना भी ऐड कर दिया तो, तो भाई कह लीजिए कि भाई बवाल ही हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक आपकी ऐसी मील रहेगी, आप इसको मॉर्निंग और इवनिंग में अगर दोनों टाइम खा लेंगे तो बस उसके बाद आपको आपका वेट बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता। अगर मैं आपको बताऊं तो बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसको दो टाइम खाएंगे तो वहाँ पे आपको बहुत अच्छे बेनिफिट देखने को मिलेंगे। अगर आपके पास कोई, जैसे आप कोई सप्लीमेंट यूज़ कर रहे हो, आयुर्वेदिक सप्लीमेंट जैसे अश्वगंधा हो गया, गोक्षुरा हो गया, तो वो भी आप हाफ हाफ टेबल स्पून इसमें डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा रहेगा। उससे आपका टेस्टोस्टेरोन और वेट गेन होने में, स्ट्रेंथ गेन होने में, आपकी बॉडी में मतलब आपकी अंदर एनजाइटी होगी, स्ट्रेस होगा, उसको किल करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, जिसकी वजह से आपके जो वेट गेनिंग हार्मोन्स हैं वो बूस्ट होंगे और आपको उससे बेनिफिट देखने को यही मिलेगा कि आपका वेट गेन अच्छे से होगा, माइंड रिलैक्स आएगा, तभी सारी चीज़ें आपकी बॉडी में ठीक से काम करेंगे। जो भी आप डाइट खाएंगे वो आपकी बॉडी में लगेगा ही लगेगा, ठीक है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो थोड़ी सी बड़ी होगी, थोड़ी बातें ज़्यादा हो गई, थोड़ा सा मैंने आपको बता ज़्यादा डिटेल में दिया, लेकिन ज़रूरी था। अगर आपके मन में ये चीज़ आती है कि आठ से दस के जी वेट गेन करना है मेरे को, तो इस चीज़ को आप फॉलो कर सकते हैं। आठ से दस नहीं, लेकिन मैं आपको सात से आठ के जी की गारंटी दे सकता हूँ, वो भी दस दिन के अंदर अगर आपने इसको फॉलो करा। मैंने आपको ये भी बताया साथ में कुछ रोटियाँ, कुछ सब्जी आपने बाकी डाइट में भी आपने बढ़ा लेनी है पूरे दिन की मील में, तभी आपको इस चीज़ का थोड़ा बेनिफिट देखने को मिलेगा। और बाकी इसको फॉलो करिए और रिजल्ट रिजल्ट्स आपके सामने होंगे, ठीक है। दोस्तों मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for watching.